बच्चों की छोटी छोटी भूख का सवाल हो तो क्या करें? तो कुछ नहीं, बस आप अपने किचन में जाइए और फटाफट से पोटैटो बास्केट से पोटैटो निकाल कर बच्चों को गोल्डन फ्राइज़ बनाकर खिलाइए। तो बस इसी के साथ सीधे शादियों में मिलने वाली इंस्टेंट गोल्डन फ्राइज़ होती है ना, तो चलिए फटाफट से इसे बनाते हैं। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब मज़े में होंगे। मैं chef Ruchi Saxena आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मक्के के फ्राइज़ देख के मुंह में पानी आ गया ना, तो बस इसे झट से घर में किस तरह से बनाते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। वो भी बहुत ही इंस्टेंटली, जैसे शादियों में स्टार्टर्स में सर्व होता है ना जो गोल्डन फ्राइज़, बिल्कुल वैसी बनने वाली है। तो यहाँ पर मैं दो तरीके से आपको कटिंग के साथ दिखाने वाली हूँ। यहाँ मैंने दो बिग पोटैटो ले लिए थे, जिसको अच्छी तरीके से इसको पील कर लिया है, वॉश कर लिया है। इसे जिस तरह से मैं काट रही हूँ एकदम वर्टिकली काटना है। पोटैटो के फिंगर मैंने यहाँ नाइफ से कट करके दिखाए और दूसरे हम करने वाले हैं मशीन के साथ। French fries बनाने के लिए जो झट से एकदम इंस्टेंटली बन जाए ना, ये जो गैजेट है ना सच में बहुत कमाल का है। जिसके किचन में भी ये गैजेट आया ना, वो आपको फटाफट इसमें वन मिनट में आपकी फ्राइज़ रेडी। ना ना, अब ये मत समझिएगा कि वन मिनट में आपकी फ्राइज़ खाने के लिए रेडी, नो, यहाँ पर वन मिनट में आपकी फ्राइज शेप के साथ में कटिंग करके रेडी हो जाएगी। तो है ना ये गैजेट बिल्कुल कमाल का, यानी नाइफ से कट करने की ज़रूरत नहीं। तो ये कटिंग किए हुए जो हमारे फिंगर्स हैं इसे हम चिल्ड वाटर में डाल देंगे। यहाँ पर पोटैटो फिंगर्स को मैंने आधे घंटे के लिए ठंडे पानी में सोक कर लिया था। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये ना थोड़े हार्ड हो जाएंगे। बस दूसरी तरफ आपको एक कढ़ाई में पानी लेना है और उसको अच्छे से बॉयल करना है। बस इसमें थोड़ा सा अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए और पानी को अच्छे से बॉयल कर लीजिए। इतनी देर में मैंने आपसे बात करी ना, ये देखिए मैंने इसे ढक कर बॉयल कर लिया था और यहाँ पर पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है और आधे घंटे से ऊपर हमारी फ्राइज़ को कट किए हुए हो चुके हैं। तो ठंडे पानी से निकाल कर अब हम यहाँ पर नमक के पानी में डाल देंगे। आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो फ्राइज़ हम ठंडे पानी से ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसे बिल्कुल पकाना नहीं है, एकदम बिल्कुल जो पक जाते हैं आलू ना वैसे नहीं करना है। पहली चीज़ तो आपका जो आपने ठंडे पानी से इसे ट्रांसफ़र किया है तो टेम्परेचर कंट्रोल हो जाएगा, यानी बहुत ज़्यादा वार्म नहीं होगा। साथ में थोड़ी सी यहाँ पर हल्दी डाल देंगे और इसे एक बॉयल आने तक पका लेंगे। अच्छा, मैंने यहाँ पर हल्दी क्यों डाली, क्योंकि हम यहाँ पर बनाने वाले हैं एकदम गोल्डन फ्राइज़। तो आप हल्दी नहीं डालेंगे तो आपका मक्खन रेडी हो जाएगा। आप हल्दी डाल देंगे तो आपकी बिल्कुल शादियों वाली जो वो French fries स्टार्टर में लेकर वेटर आपके पास आता है ना, बिल्कुल वही वाली फ्राइज़ इंस्टेंटली वो जो हलवाई बनाते हैं बिल्कुल वैसी रेडी हो जाएगी। यहाँ पर छन्नी में अच्छी तरीके से मैंने सारा पानी इसका स्ट्रेन कर दिया है और इसे थोड़ा सा ड्राई हो जाने देंगे। दूसरी तरफ रेडी करते हैं इसके लिए कोटिंग। तो यहाँ पर कोटिंग के लिए मैंने लिया है एक चम्मच मैदा और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, साथ में थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे। ध्यान रहे कि आपने पानी में भी सॉल्ट डाला था तो आपकी फ्राइज़ में ऑलरेडी सॉल्ट आ चुका है, तो नमक का बहुत खासकर ध्यान रखिए। तो हमारी ये जो सीजनिंग है ये बिल्कुल रेडी है, ये हम फ्राइज़ के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। यहाँ पर आपके अच्छे से फ्राइज़ जो हैं वो ठंडे हो चुके हैं और जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर था वो सारा इसमें ख़त्म हो चुका है। ना ना बिल्कुल ख़त्म नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा ये हल्का सा मॉइस्ट रहेगा। जब आप इसके ऊपर डस्टिंग करेंगे ना तो वो सारा उसको बाइंड कर लेगा। अब क्या करना है, इस प्रोसेस के साथ में मैंने ही चढ़ा दिया था, जो हमारा ऑयल है वो अच्छे से गर्म हो चुका है, यानी फ्राइंग करनी है ना, तो फ्राइंग करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इंस्टेंटली अगर फ्राइज़ बनाना चाहते हैं तो ये बिल्कुल शादियों वाली हलवाई के स्टाइल में अगर बनाएंगे तो आप अपने बच्चों को जल्दी दे पाएंगे। अदरवाइज़ मक्केन का पैकेट तो है ही आपके पास। फिर बताना चाहूँगी, अगर आप बच्चों को फ्रोज़न देते हैं तो वो उनके लिए हेल्दी नहीं होता है। अगर बच्चे आपके पसंद करते हैं फ्राइज़ तो आप इस तरीके से फ्राइज़ को बनाएं, उनके साथ सैंडविच एंड बर्गर के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो समर्स में मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि बाहर का फूड ना देकर अपने बच्चों को घर का फूड दें। तो आप बाहर के अनहाइजीनिक फूड से बहुत ही आसानी से बच सकते हैं और आपके घर में बच्चे भी खुश हो जाएंगे। बच्चे तो छोड़िए, बड़े भी खुश हो जाएंगे। तो ये देखिए सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार है, एकदम गोल्डन फ्राइज, क्रिस्पी क्रिस्पी। तो मैं इसे यहाँ पर सर्व करने वाली हूँ गार्लिक मेयो डिप के साथ में। वो गार्लिक मेयो मैंने कैसे रेडी करी, यहाँ पर नॉर्मल मेयो जो था उसमें मैंने गार्लिक का पाउडर इस्तेमाल किया है, पेस्ट नहीं। और इसे बस गार्निश करेंगे, थोड़ी सी चिली स्प्रिंकल करेंगे और अपने बच्चों को सर्व करेंगे। है ना कमाल की रेसिपी, जिसे बनने में बिल्कुल वक्त नहीं लगता है। तो चलिए वेट मत करिए, जल्दी से जाइए और अपने भी बच्चों को बनाकर खिला दीजिए। अगर ये उनका फेवरेट है ना तो फटाफट से देर बिल्कुल मत करिए। ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिए। मिलते हो आपसे एक और न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.